हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि celling fan का जो साइज़ होता है वह कितने प्रकार का आता है और किस तरह के होते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको अच्छे से डिटेल से बताने वाले हैं साइज़ के बारे में और आपको साइज़ वाइज दिखाएंगे पंखे किस तरह के होते हैं और उनको कहां पर उपयोग करते हैं, वह भी इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लास्ट में आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना। और अभी तक आपने Bijali ki Dukan YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं 24 इंची का celling fan. सामने आपको जो दिखाई दे रहा है ये 24 इंची का celling fan है। लुक वाइज आप देख सकते हैं, लुक इसके डिफरेंस हो सकते हैं, कोई फैंसी टाइप में आते हैं, कोई सिंपल टाइप में। हमारे पास यह सिंपल टाइप का 24 इंची का celling fan है। 24 इंची का celling fan होता है, उसके जो ब्लेड का साइज होता है अप्रोक्स 8 इंच के आसपास होता है। जब इस पंखे की मोटर के सभी ब्लेड लगाए जाते हैं और जब इसे सीलिंग के ऊपर लगाया जाता है, इंस्टॉल किया जाता है, तो उस समय जब यह जगह लेगा गोलाई में अप्रोक्स 1 फुट के आसपास यह जगह लेता है, यानी कि 1 फुट बीच सेंटर से होगा और साइड में आप देख सकते हैं सभी तरफ से एक एक फुट तक होगा। 24 इंची का जो celling fan होता है उसका उपयोग छोटे रूम में किया जाता है, जैसे कि हम बाथरूम के अंदर इसका उपयोग करते हैं या फिर जो रसोई वगैरह किचन होता है हमारा वहाँ पर भी हम इसका यूज़ करते हैं, या फिर जो हमारे केबिन टाइप के रूम होते हैं वहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। 24 इंची celling fan 3 ब्लेड में, 4 ब्लेड में और 5 ब्लेड में भी आता है। अलग अलग कंपनियों का अलग अलग हिसाब होता है कि कोई 3 ब्लेड में कोई मॉडल निकालते हैं, कोई 4 ब्लेड में, कोई 5 ब्लेड में। अब हम बात करते हैं फैंसी की। अलग अलग कंपनियों के फैंसी के हिसाब से अलग अलग होते हैं और अलग अलग उनकी कॉस्ट होती है। जितना सिंपल लोगे उतना सस्ता होगा, जितना आप फैंसी लोगे उतना ही वह महंगा होता रहेगा। यह आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको किस तरह का पंखा है वह मार्केट के अंदर पसंद आया है। तो दोस्तों अब हम लेते हैं इससे अगला पंखा जिसको हम बोलते हैं 36 इंची celling fan. आपको जो सामने डिस्प्ले में सामने दिखाई दे रहे हैं ये सभी 36 इंची के celling fan है, अलग अलग टाइप के हैं। फर्स्ट वाला जो आपको दिखाई दे रहा है ये फैंसी टाइप का है, इसके ब्लेड के ऊपर थोड़ी सी अलग से शो दी हुई है और एंटी डस्ट टाइप का है। इस तरह से सिंपल वाला है। इस तरह से आप देख सकते हैं अलग अलग प्रकार के सिंपल भी और फैंसी भी है। हम ये बीच वाला लेते हैं, तब हम इसके जो ब्लेड का साइज़ है वह आपको नेप कर एक बार आपको दिखा देते हैं। इसका ब्लेड का जो साइज़ होता है अप्रोक्स 12 इंच के आसपास होता है, देख सकते हैं आप 12 इंच के आसपास होता है। और यह जो नीचे की तरफ आप देखेंगे जब मोटर के बीच में सेंटर से हम इसको मान के चलते हैं तो इसका जो साइज हो जाता है तो अप्रोक्स 16 इंच के आसपास हो जाता है। जब इस पंखे को सीलिंग के ऊपर लगाया जाता है तो उस समय जो एरिया कवर करेगा बीच सेंटर से तो अप्रोक्स आप देख सकते हैं 16-17 इंच के आसपास कवर करता है। ये जो सामने आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा है यह जो 36 इंची का ही celling fan लगा हुआ है।
इन पंखों की जो मोटर होती है वह 24 इंची वालों से थोड़ी बड़ी हो जाती है और जो ब्लेड का साइज होता है वह भी थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। इस पंखे का उपयोग मान लो आठ बाई आठ का हमारा कोई रूम हो या फिर जो थोड़ा सा बड़ा हमारा किचन हो, बाथरूम हो, उस जगह पर भी हम इसका उपयोग करते हैं। जब यह पंखा हवा देता है तो जो 24 इंच वाला celling fan था, जो जितनी जगह पर वह हवा देता था उससे ज़्यादा जगह पर यह हवा देगा। 36 इंची का जो celling fan होता है वह भी अलग अलग ब्लेड में आता है, तीन ब्लेड में भी आता है, चार ब्लेड में भी, पाँच ब्लेड में। वही डिपेंड होता है कंपनी के ऊपर भी, कौन सी कंपनी कितने ब्लेड वाला celling fan मार्केट के अंदर निकाल रही है। अलग अलग प्रकार के होते हैं, फैंसी टाइप का भी आता है और जो सिंपल टाइप के होते हैं वह भी आते हैं। जब आप मार्केट में इन्हें परचेज करने जाएंगे तो आपको अलग अलग प्रकार के अलग अलग कलर में अलग अलग डिजाइन में मिल जाएंगे। चलो दोस्तों, ये थे छत्तीस इंची के celling fan. अब हम बात करने वाले हैं अड़तालीस इंची के celling fan के बारे में। जो आपको सामने दिखाई दे रहे डिस्प्ले में, ये सभी अड़तालीस इंची के celling fan है। ये सभी अड़तालीस इंची के celling fan अलग अलग कलर में और अलग अलग डिज़ाइन में है। आप देख सकते हैं कोई एंटी डस्ट, कोई विदाउट एंटी डस्ट के हैं। तो जो आप नज़दीकी से आप देखेंगे तो आपको पता भी चल जाएगा, जिसमें ज़्यादा फिनिशिंग होती है एंटी डस्ट होते हैं, उनके बॉक्स के ऊपर लिखा भी होता है। कईयों पे एंटी डस्ट लिखा नहीं होता बॉक्स के ऊपर, वह सिंपल वाले होते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इनके अंदर जो ब्लेड का साइज़ होता है नेप कर कि किस साइज़ के ये होते हैं। इनका जो ब्लेड का साइज़ होता है लगभग 16 इंच या 17 इंच के आसपास होता है। जब मोटर के जो बीच का सेंटर से हम इसको नापेंगे तो अप्रोक्स 20 इंच के आसपास इसका जो साइज है वह हो जाता है। यानी कि हम जब इसे सीलिंग के अंदर इंस्टॉल करेंगे तो जो बीच सेंटर से लेकर चारों तरफ से गुलाई में हम बात करते हैं तो 20 या 21 इंच तक का स्पेस यह लेते हैं। 48 इंची celling fan हर कंपनी का बेसिक मॉडल है। हर एक कंपनी 48 इंची का celling fan ज़रूर बनाती है। जो आपको सामने लगा हुआ इंस्टॉल किया हुआ दिखाई दे रहा है, यह 48 इंची का ही celling fan है। तीन ब्लेड मोटर के साथ लगे हुए हैं। 48 इंच का जो celling fan होता है वह लगभग थ्री ब्लेड के अंदर ही आता है। सामने जो पंखा चल रहा है यह भी 48 इंची का ही है, थ्री ब्लेड में है, चल रहा है। तो आपको आइडिया भी हो जाता है कि कितने जो जगह है वह यह पंखा लेगा। 48 इंची celling fan के अंदर जो मोटर यूज की हुई है आप देख सकते हैं, ये 36 इंची वाले मोटर के बराबर होती है। सिर्फ इनका जो ब्लेड का साइज़ होता है वह थोड़ा सा फ़र्क में होता है। जो 36 इंची वाला होता है उसका थोड़ा सा ब्लेड छोटा होता है और जो 48 इंची वाला जो ब्लेड होता है उसका जो ब्लेड का साइज़ होता है वह 36 इंची वाले से बड़ा हो जाता है। इस पंखे का उपयोग 10 बाई 15 का कोई रूम्स हो या 10 बाई 12 का रूम्स हो, इस तरह का कोई ऑफिस हो, बाथरूम हो, किचन हो, हर जगह पर इसका उपयोग हम आसानी से कर सकते हैं। इसकी जो हवा होती है वह भी अच्छी होती है। 48 इंची celling fan के बाद में आता है बावन इंची का celling fan. यह भी अलग अलग मॉडल होते हैं और अलग अलग डिज़ाइन में आता है। यह जो बावन इंची का celling fan होता है यह कुछ एक कंपनियां बनाती है, हर एक प्रकार का मॉडल बावन इंची में नहीं आता।
इसकी जो मोटर होती है वह भी 48 इंच से थोड़ी सी हेवी हो जाती है। सबसे लास्ट में हम लेते हैं छप्पन इंची का celling fan. यह सबसे बड़ा celling fan होता है। इसके जो ब्लेड होते हैं वह थोड़े लंबे हो जाते हैं और जो इसकी मोटर होती है वह भी हेवी हो जाती है। सबसे लंबे ब्लेड और सबसे हेवी मोटर इसी पंखे की होती है। इन पंखों का उपयोग जो बड़े रूम्स वगैरह होते हैं या हॉल होते हैं जिसको हम बरामदा बोलते हैं उस टाइप का हो, या फिर जो शॉपिंग मॉल वगैरह होते हैं वहाँ पर इस तरह के जो पंखे होते हैं यूज किए जाते हैं। हमने आपको अलग-अलग साइज़ के celling fan दिखा दिए हैं। सबसे छोटा होता है चौबीस इंची का celling fan, वो लगभग वह हाई स्पीड में होता है, उसके आरपीएम होते हैं वह ज़्यादा होते हैं। उससे अगले होता है छत्तीस इंची, उससे बाद में होता है अड़तालीस इंची। छत्तीस इंची और अड़तालीस इंची की मोटर सेम होती है, सिर्फ ब्लेड का फ़र्क होता है। छत्तीस इंची वाले के थोड़े छोटे होते हैं, अड़तालीस इंची वाले के थोड़े से बड़े हो जाते हैं। उससे नेक्स्ट आता है बावन इंची। बावन इंची कुछ एक कंपनियाँ ही बनाती हैं। उससे अगला आता है छप्पन इंची, यह भी कुछ एक कंपनियाँ ही बनाती हैं। अब हम बात करते हैं इनकी रेट की। चौबीस इंची, छत्तीस इंची और अड़तालीस इंची के जो celling fan होते हैं उनका रेट लगभग सेम होता है। जो बावन इंची celling fan होता है, जो छप्पन इंची celling fan होता है, उनका रेट थोड़ा सा ऊपर हो जाता है। आप जगह के हिसाब से celling fan खरीद सकते हैं। अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग मॉडल अनेक प्रकार के आए हुए हैं। जो आपको मार्केट में पसंद हो उसी तरह का आप मार्केट से खरीद सकते हैं। दोस्तों हमने इस वीडियो में celling fan के बारे में अच्छे से डिटेल से आपको बता दिया है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। अभी तक आपने Bijali ki Dukan YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।